Hello students, ये पढ़ा क्या के पांचवें वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। और यहां पर अगर हम बात करें, अगेन ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है जो CBSE2021 सेट नंबर 58-2-2 में थ्री मार्कर क्वेश्चन में पूछा गया था। और अगर आप देखेंगे then the surprising thing is that कि MTNL कभी जो है महारत्ना में से एक हुआ करता था, जो कैटेगरीज हैं <clears throat> आपको पता होंगी, महारत्ना, नवरत्ना एंड मिनी रत्ना, जो भी प्रॉफिट अर्निंग बिजनेसेस होते हैं, यूनिट्स होती हैं गवर्नमेंट सेक्टर की, पब्लिक सेक्टर यूनिट्स जो होती हैं, तो उस कैटेगरी में ये फॉल करता था। तो किस तरीके से ये सारी चीजें हुई आप वो भी मेंशन कर सकते हैं that after 1991 uh, due to LPG policy, private players entered in the telecommunication market and then after they improved their services and the demand for MTNL and BSNL जो है डिक्रीज होती गई। इससे पहले कि हम इन सारी चीजों के बारे में और बात करें, क्वेश्चन देख लेते हैं सबसे पहले। Recently the government of India has decided to merge MTNL and BSNL on account of rising losses. Justify the step, uh, justify the steps taken by the government of India. Government ने ये स्टेप क्यों लिया, इसको Justify कीजिए। CBSE2021 का क्वेश्चन है ये। सो ऑब्वियसली किसी भी इस तरीके के पब्लिक सेक्टर यूनिट को बंद करने से बढ़िया है पहली चीज तो कि उसको जो है आप मर्ज कर दें, और अगर फिर भी लॉस इनकर हो रहा है तो definitely it is not a good decision to run such kind of units. Loss making units को uh, आप प्राइवेटाइज कर दें uh, या फिर उसमें जो है uh, उसके शेयर्स प्राइवेट कंपनीज को बेच दें, सो that जिस तरीके से मारुति सुजुकी जो, नॉट मारुति सुजुकी या मारुति सुजुकी जो एक कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ये इंडियन कंपनी हुआ करती थी मारुति, और उसको जो है प्राइवेटाइज किया गया अलग अलग फेजेस में। तो अगर इस तरीके से कुछ चीजें हो सकती हैं तो आप वो भी यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो तीन नंबर का क्वेश्चन है। पहली चीज एक नंबर मिलेगा आपको। The decision was taken by the government to of India to merge BSNL and MTNL. इन दोनों कंपनीज को मर्ज करने का डिसीजन काफी अप्रोप्रिएट था, एक नंबर इसके लिए मिल जाएगा आपको। The government has merged these two loss incurring businesses with a motive to क्या क्या अचीव करना था, तो एक नंबर आपको यहाँ पर येस नो के लिए मिल जाएगा, एक नंबर दूसरे पॉइंट के लिए और एक नंबर तीसरे पॉइंट के लिए। आ, मतलब दो पॉइंट लिख दीजिए और एक येस नो बता दीजिए, तीन नंबर आपको इस तरीके से मिल जाएंगे। So basically government wanted to achieve higher economic and functional efficiency, जो मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से गवर्नमेंट अचीव करना चाहती थी, but I don't think so कि ये मिली है, क्योंकि आज भी BSNL और MTNL ऐसी कंपनीज हैं जिनको बहुत ज्यादा जो आज पॉपुलर नहीं है। Even their plans are very attractive, but uh, the uh, service or the quality of service is not so good. So that is why uh, people don't use them. The another thing is minimize possible losses. अगर कोई पॉसिबल लॉस है uh, या फिर टू मिनिमाइज दी एक्सपेंडिचर भी, ये पॉइंट भी आप ऐड कर सकते हैं कि दो कंपनीज अगर मर्ज हो गई हैं तो जो एक्सपेंडिचर है वो थोड़ा सा कम हो जाता है, जो फिक्स कॉस्ट कह लीजिए या फिर रनिंग कॉस्ट कह लीजिए या फिर वेरिएबल कॉस्ट कह लीजिए, इनमें कहीं ना कहीं कुछ चेंजेस आ जाते हैं। तो ये क्वेश्चन इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है ये पढ़ा क्या सीरीज में, बिकॉज एक there was a time when MTNL was a Maharatna company and right now it is a loss making unit. तो ओवर अ पीरियड ऐसा क्या हुआ, ये आप लोगों के लिए एक केस स्टडी हो सकती है। और इन सारी यूनिट्स को किस तरीके से प्राइवेटाइज किया जाना चाहिए या क्या चीजें होती हैं, ये भी आप जरूर एनालाइज करें। और मैं कोशिश करूंगा एक वीडियो मारुति सुजुकी पर लेके आने की कि how the disinvestments और डिसइन्वेस्टमेंट और privatization can be you know done in a phase wise process so that the benefit can reached to the government sector. क्योंकि जब भी आपको इस तरीके की लॉस मेकिंग यूनिट बेचते हैं प्राइवेट सेक्टर को, तो डेफिनेटली जो आपका लॉस चलता हुआ आ रहा था वो लॉस होना बंद हो जाता है, एसेट्स आपके डेफिनेटली कम हो जाती हैं, लेकिन प्रॉफिट uh, आपका इंक्रीज होने लगता है, रेवेन्यू आपका इंक्रीज होने लगता है। So that's a very good thing. तो यहाँ पर इन सारी चीजों को आप जरूर क्रिटिकली uh, एनालाइज करें। और इस तरीके के क्वेश्चंस आजकल बहुत ज्यादा आने लग गए हैं। 2021 में 20% इस तरीके के क्वेश्चंस इंक्रीज हो गए हैं जिसमें आपको केस स्टडी दी होगी और फिर आपसे ये सारी चीजें पूछी जाएंगी। आई होप सो इस वीडियो को आपने एंजॉय किया होगा। इसके और भी चार वीडियोस पहले आ चुके हैं, आप जाकर उन्हें डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। और उसके अलावा भी MACROECONOMICS और आईईडी के वीडियोस आप यहाँ पर देख सकते हैं। आ, बाकी अगर आपका कोई डाउट हो यहाँ पर तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, बता सकते हैं। हम हर एक कमेंट को रीड करते हैं और रिप्लाई जरूर करते हैं। और अगर आप हमें फॉलो करना चाहें इंस्टा और फेसबुक पर तो MANOJ JANGIR CLASSES के नाम से हमारा पेज है, आप हमें वहां फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम और व्हाट्सएप पर ज्वाइन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाइए ज्वाइन कीजिए। इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए वीडियो दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर लेटेस्ट वीडियोस नोटिफिकेशन। और जब भी आप सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल को जरूर प्रेस करें सो दैट आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। सब्सक्राइब कर लेते हैं, बच्चे कहते हैं नोटिफिकेशन नहीं आता, तो बेल आइकन पर जाकर प्रेस जरूर करें। सब्सक्राइब कर चुके हैं तो दोबारा सब्सक्राइब मत कर लीजिएगा वरना अनसब्सक्राइब हो जाएगा। तो this is all for today's video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching MANOJ JANGIR CLASSES. Thank you all of you.